हेलो दोस्तों, FREE MP STUDY में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ विटामिन की कमी से होने वाले रोग एवं उसके स्रोत। क्या होता है, जब हमारे शरीर में किसी भी विटामिन की कमी होती है तो हमारा शरीर खुद ही लक्षण देना शुरू कर देता है। तो आइए हम इसी प्रकार से जानेंगे डिटेल में। पहला है विटामिन ए, इसका रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। इसकी कमी से रतौंधी एवं जीरोप्थैल्मिया रोग होता है। ये दोनों के दोनों आँखों से संबंधित रोग होते हैं। इसमें दिखाई नहीं देता है, रात के समय बिल्कुल भी नहीं दे, दिखाई देता और दिन के समय धुंधला दिखाई देता है। इसकी कमी को दूर करने के लिए दूध, अंडा, पनीर, हरी सब्जी, मछली, यकृत तेल लेना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा विटामिन बी। विटामिन बी जैसी कोई चीज़ होती नहीं है, इसलिए डायरेक्ट ये विटामिन बी वन से शुरू होता है, इसलिए मैंने इसको खाली छोड़ा है। अब आ जाते हैं विटामिन बी वन पर। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम होता है थायमीन। इसका इसकी कमी से होता है बेरी बेरी रोग एवं ग्रोथ रुकना। फिर इसकी कमी को दूर करने के लिए दाल, मक्का, बादाम, मोटे अनाज, आलू आदि को लेना चाहिए। अब नेक्स्ट है हमारा विटामिन बी टू। रासायनिक नाम होता है राइबोफ्लेविन। ठीक है, अब इसकी कमी से क्या क्या होता है, त्वचा फटना, जीभ फटना, आँखों का लाल होना, ये इसकी कमी के कारण ही हमारे शरीर में ऐसी चीज़ें होती हैं। इसकी कमी को दूर करने के लिए अंडे की सफ़ेदी, गेहूँ, कद्दू, मशरूम आदि को खाना चाहिए। नेक्स्ट है विटामिन बी थ्री। इसका रासायनिक नाम है नियासिन। इसकी कमी से दाद या फोडी सिंड्रोम होता है, ये स्किन रिलेटेड बीमारियां होती हैं। इसकी कमी को दूर करने के लिए मूंगफली, आलू, टमाटर, पत्ते वाली सब्जी या हरी सब्जी, इन सबको खाना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा विटामिन बी फाइव। आपका रासायनिक नाम होता है पेंटोथेनिक अम्ल। अब इसकी कमी से क्या होता है, जो जिनकी उम्र भी नहीं उनके भी क्या होने लग जाते हैं, बाल सफ़ेद होने लग जाते हैं, या फिर जिनकी उम्र हो गई है उनका भी दिमाग नहीं चलता है। इसका मतलब हो जाता है कि उनके शरीर में विटामिन बी फाइव की कमी है। इसकी कमी को दूर करने के लिए मांस, दूध, गन्ना, दालें और आवोकाडो, ये एक प्रकार का फल होता है, इन सब का सेवन करना चाहिए। नेक्स्ट हमारा विटामिन बी सिक्स। इसका रासायनिक नाम होता है पायरिडॉक्सिन। इसकी कमी से एनीमिया, त्वचा रोग आदि होते हैं। इसकी कमी को दूर करने के लिए सुअर का मांस, अंडा, सोयाबीन, अनाज आदि को खाना चाहिए। नेक्स्ट हमारा विटामिन बी सेवन। इसका रासायनिक नाम होता है बायोटीन। इसकी कमी से शरीर में लकवा, या शरीर में दर्द होना। लकवा एक ऐसी स्थिति है जब हमारा शरीर बिल्कुल कोई भी मूवमेंट नहीं देता है, उस उस स्थिति को कहते हैं लकवा। तो ये विटामिन बी सेवन की कमी से ही ये होता है। इसको दूर करने के लिए दूध, अंडा, मांस, मूंगफली, केला, अखरोट आदि खाना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा विटामिन बी इलेवन। यहाँ पे भी हमने दो तीन छोड़े हुए हैं, इसका मतलब इनकी कमी से कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। अब नेक्स्ट है विटामिन बी इलेवन, इसका रासायनिक नाम है फॉलिक एसिड। इसकी कमी से एनीमिया, पैचिस रोग आदि होते हैं। इसकी कमी को दूर करने के लिए दाल, हरी सब्जी, सेम, खट्टे फल आदि का सेवन करना चाहिए। नेक्स्ट हमारा विटामिन बी ट्वेल्व, इसका रासायनिक नाम है साई साइनोकोबालामिन। इसकी कमी से एनीमिया, पांडु रोग आदि होते हैं। ये भी हमारे शरीर से ही रिलेटेड होते हैं। तो इसकी कमी को दूर करने के लिए मछली, मांस, अंडा, कलेजी, दही आदि का सेवन करना चाहिए। अब नेक्स्ट है हमारा विटामिन सी, इसका रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक अम्ल। इसकी कमी से होता है स्कर्वी, मसूड़ों का फूलना आदि। ये एक त्वचा संबंधित रोग होता है। इसकी कमी को दूर करने के लिए आंवला, नींबू, संतरा, टमाटर यानी कि खट्टे फलों का सेवन करना चाहिए। साथ में अमरूद भी खाना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा विटामिन डी, इसका रासायनिक नाम होता है कैल्सीफेरॉल। इसकी कमी से रिकेट्स जो कि बच्चों में होता है और ऑस्टियोमलेशिया जो कि वयस्कों में होता है, जो कि ये हड्डियों से रिलेटेड बीमारी है। इसकी कमी को दूर करने के लिए सूर्य का प्रकाश जो कि सुबह का समय का हो, आठ से दस के बीच का, वो लेना चाहिए। इसके अलावा मछली के मछली एवं अंडे का पीला भाग ये सब लेना चाहिए। नेक्स्ट है विटामिन ई, इसका रासायनिक नाम है टोकोफेरॉल। इसकी कमी से जनन की शक्ति कम हो जाती है। इसकी कमी को दूध दूर करने के लिए दूध, मक्खन, वनस्पति तेल आदि का सेवन करना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा विटामिन के, इसका रासायनिक नाम है फिलोक्विनोन। इसकी कमी से रक्त का थक्का ना बनना, यानी कि हमें जब चोट लग जाती है तो हम उसको थोड़ी देर दबा कर रखते हैं तो वहाँ से खून निकलना बंद हो जाता है। यदि वह नहीं होता है इसका मतलब है कि आपके शरीर में विटामिन के की कमी है। अब इसको दूर करने के लिए टमाटर, अंगूर, काजू, ब्रोकली, मांस आदि का सेवन करना चाहिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।